तो ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल कहलाता है और यह एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम होता है। स्प्रेडशीट का मतलब ये कि इसमें आपको कई सारे सेल दिखेंगे। सेल का मतलब आप इसमें एक सेल किससे बनता है? रो और कॉलम से बनता है। तो यहाँ पे आपको रो मिल जाएगा और कॉलम मिल जाएगा। जब आप रो और कॉलम को मिला देंगे तो ये एक सेल बन जाता है। और एक चीज़ ध्यान देने वाली बात यह है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का जो एक सेल होता है यह माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के एक पेज के बराबर होता है। कैसे? जब आप इसको बढ़ाएंगे, इसको जब आप एक सेल को बड़ा कर लेंगे तो ये आपके एक पेज के बराबर हो जाएगा। और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जो आप, जो वर्ड आप एक पेज में टाइप करते हैं वो आप एक सेल में टाइप कर सकेंगे। तो ये होता है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का एक सेल का पावर। तो दोस्तों आज हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पे आपको ये टाइटल बार मिलता है, फिर उसके बाद ये मीनू मिल जाते हैं, home, insert, page layout, formula का एक नया और डाटा का एक नया मीनू आपको देखने को मिलता है, टैब टैब मिलता है, मीनू फाइल को बोलते हैं। और उसके नीचे आपको क्लिपबोर्ड, फॉन्ट, अलाइनमेंट, वो ये सारी चीज़ें वही मिल जाते हैं। अलाइनमेंट में एक चीज़ आपको चेंज मिलेगा, जैसे wrap text, merge and centre. फिर उसके बाद आपको यहाँ पे एक नंबर का ग्रुप आ जाता है, एक स्टाइल ग्रुप नया मिल जाता है, सेल का मिल जाता है। एडिटिंग में भी कुछ नया मिल जाता है, जैसे फाइंड रिप्लेस, तो वो सारी चीज़ें वही रहते हैं। यहाँ पे आपको ऑटो सम, फिल, क्लियर, ये सारी फिल्टर, एक नया फिल्टर देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको cut, copy, paste, format painter same है, इसका यूज़ मैंने ऑलरेडी वीडियो में बता दिया है। अब इसके बाद फॉन्ट से रिलेटेड ये सारी चीज़ें वही हैं। यहाँ पे एक नया आपको देखने का मिलेगा बॉर्डर का। तो यहाँ पे किसी भी सेल को आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप बॉर्डर पर क्लिक करेंगे, जैसा भी बॉर्डर देना रहेगा यहाँ पे ये बॉर्डर लग जाएगा। अगर आपको बॉटम में सिर्फ लाइन देना है तो यहाँ बॉटम में लाइन लग जाएगा। इसके बाद अगर आपको जैसे लेफ्ट में देना है, राइट में देना है, तो यहाँ पर आपको राइट में लेफ्ट, राइट, टॉप, बॉटम, ये सारी चीज़ें, डबल लाइन देना है, सिंगल लाइन देना है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। इसके आगे जब चलते हैं तो यहाँ पे आपको एक रैप टेक्स्ट ऑप्शन मिलता है। रैप टेक्स्ट का यूज़ बताते हैं। यहाँ पे जैसे कि कोई वर्ड आप टाइप करते हैं, जैसे किसी का नेम टाइप करते हैं या कोई पता आप टाइप कर देते हैं, लाइक that मैं यहाँ पे एक पता टाइप करता हूँ, जैसे कि ये जो पता है ये एक सेल से बाहर जा रहा है। जब आप दूसरे सेल में टाइप करेंगे तो इसमें का पता आधा छिप जाता है। तो इसको हम क्या करते हैं, इसको रैप टेक्स्ट कर देते हैं तो ये पूरा दिखने लगता है। ये सेल बड़ा हो जाएगा और ये पूरा दिखने लगेगा। तो ये होता है रैप टेक्स्ट का यूज़। अब यहाँ पे जैसे एक सेल को कई सेल से हमको मिलाना है तो यहाँ पे मर्ज और सेंटर का यूज़ करते हैं। जैसे कि ये एक सेल, जैसे तीन चार सेल हैं, इसको सेलेक्ट करके हम सिर्फ एक सेल बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे मर्ज और सेंटर कर सकते हैं। अब इसको हम बॉर्डर दे देंगे तो ये दिखने लगेगा यहाँ से ये। अब जैसे ये ऑल बॉर्डर दिया, अब यहाँ पे अब यहाँ पे ये कई सारे सेल दिख रहे हैं। अब इसको हमको क्या करना है, ऊपर वाला ये जो दो सेल रो है इसको हमको एक सेल बनाना है, तो यहाँ से मर्ज सेंटर कर देंगे। अगर हमको ये रो में सिर्फ एक सेल लेना है तो यहाँ से हम मर्ज अक्रॉस सेंटर करते हैं। ये मेंट का यूज़, इसके आगे कंडीशनल फॉर्मेटिंग है, इन सभी का यूज़ नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे।